जन्पद हात्रस के कस्वा सिकंद्र राव में आज एक सबसंग सभा में धर्दनाक हाथ्षा हो गया जिसमें बड़ी संख्यामेट जान चलिए और दर्जनों लोग घायल होए हैं जिने खात्रस से अन्य जन्पदों के अस्पतालों में इलाज के लिए देजा गया है शाष्चनिक अधिकारी आग्रा मंदल अलीगर मंदल के बड़े अधिकारी मौपे पर मौझूद है पहली प्राथ उठाव यही है कि जो लोग पीडित हैं परिशान हैं उनको राहत दी जाए प्राथमिक सुन्धान दी जाए हमारे साथ इस्थानी लोग मौझूद है जिनों सर जब मैं एक दुखान पर सौफ पर बैठा था तो जब सौफ पर बैठके जब चार पांच एम्बूलेंस लिख लेगी थी यह तो हमें मालूम था दो दिन पहले से कि कोई ससंग वगएरा या फिर कुछ पंडाल वगएरा लगए तो जब मैं दुखान पर बैठा था तो चार एम्बूलेंस वहाँ से लिख ली थी यह कोई बात होई फिर लगएतार तीन एम्बूलेंस और दूसरे रिष्टे के वागएरा गी आई तो अमने की जादे मेट बड़ा होगया तो वहां के लोगों ने पर प्रताल אותו करी वहाँन एक दूसरे में बात चलनने लगी च सब्सक्राइब तो यहां हमने देखाए कि दर्जनों के हिसाब से ओधा हुआ है कोई हिष्टेचरव है सुभिदाई नाम की कोई चीज नहीं थी सर्थ कैसा मंजर ऐसा था कि आखों में सा आँसु आ रहे थे बिल्कुल कोई यहां पड़ा हुआ जादे तर उसमें लेडी जादे थी तो सर सब उमर की थी बच्चे भी थे 12 साल के 15 साल के 30 साल की 80 साल की 70 साल की सब उमर की आप लोग यहां पहुंचे लेकिन सर प्रसाजन इतना आ था कि उन्होंना जा रहे सुभाएं या सुभाएं के करीब की जिन्दा थी वह फड़फ़ा रही थी ऑक्सिजन के लिए आप लोग मदद के लिए पहुंचे थे हमने उनको उठवाया भी तो और भी लोग हमारे साथ मौजूते लिए ऑक्सिजन नहीं था यहां पर सब्सक्राइब लोग हैं जो मदद के लिए आगे आए जब लोगों नो देखा के मनजर भयावा है दर्दनाख है लोग इदर दर पड़े हुए हैं को इस्तानी लोग अपनी और से लोगों को राहत पहुचाने कोशिश की मदद करने पाशे हैं और यह दर्दनाख हासा इतना वहयावया है कि सब की आख हैं जिसने इस मनजर को देखा उसकी आख नम हो गए हैं रहे लोगों को वस्पदाब में बेजा गया है शबों को पोस्पाडब देखे सब्सक्राइब करने रहे हैं और यह दर्दनाख है कि सासन के सब्सक्राइब को पहुंचे हैं और इससे की आज़िशाई देखे रहे हैं एबी पी गंगा खबर आपकी जबाद की